हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एक नए सॉफ्टवेयर की जिसका नाम है Photoscape. यह एक photo edeting software है और इससे आप अपनी फ़ोटोज़ को करेक्ट कर सकते हैं और उनके colour, saturation, brightness, contrast, hue, ये सब चीज़ें आप एडजस्ट कर सकते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि जब हम कैमरा से फ़ोटो खींचते हैं, फ़ोटो लेते हैं, तो वो कई बार ठीक नहीं आ पाती हैं लाइटिंग की वजह से या और कई कारणों की वजह से। तो हमें एक सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होती है जिससे हम उसको करेक्ट कर सकें और उनको और अच्छा बना सकें। आप फेसबुक पे अपलोड करने के लिए अपने फ़ोटो फ़ोटोज़ को एडिट भी करते हैं, तो इसके लिए एक सॉफ्टवेयर है फ़ोटोशॉप, एडोब का फ़ोटोशॉप। लेकिन कई लोगों के लिए फ़ोटोशॉप चलाना काफ़ी डिफ़िकल्ट है और उन्हें वो पसंद नहीं है और कई लोगों को आता भी नहीं है। तो ऐसे में वो लोग ऐसे सॉफ्टवेयर की तलाश में रहते हैं जो चलाने में भी आसान हो और इसके रिज़ल्ट, उसके जो रिज़ल्ट हों वो भी बहुत अच्छे हों। तो उन लोगों के लिए ये सॉफ्टवेयर है। ज़्यादा साइज़ नहीं है इसका, तीस पैंतीस एम बी का साइज़ है और सारी फ्री डाउनलोडिंग साइट्स पर ये अवेलेबल है। ये एक freeware सॉफ्टवेयर है, इसके लिए आपको कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। जैसा कि आप जानते हैं फ़ोटोशॉप एक पेड सॉफ्टवेयर है जिसे आपको ख़रीदना पड़ता है, लेकिन ये एक फ्री सॉफ्टवेयर है। इसका नाम है Photoscape. तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें क्या कर सकते हैं, आप कोलाज भी बना सकते हैं, इसमें आप एनिमेट कर सकते हैं, इसमें आप लोगोज़ बना सकते हैं, फेसबुक के लिए एडिटिंग कर सकते हैं और काफ़ी चीज़ें आप इसमें कर सकते हैं फ़ोटोज़ से रिलेटेड। और एक चीज़ इसमें एनिमेशन की भी ऐड है। तो देखते हैं इसको कैसे इस्तेमाल करना है और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो हम अभी अपने डेस्कटॉप पे हैं जहां पर मैंने पहले से Photoscape इंस्टॉल किया हुआ है। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। नॉर्मल जो इसके फंक्शंस हैं वो आज मैं आपको बताऊंगा करके कि कैसे करना है यूज़। तो आ, सबसे पहले मेरे पास एक फ़ोटो है मेरी, देखिए एक रॉ रॉ इमेज है, इसमें कुछ मैंने इफ़ेक्ट वगैरह अभी नहीं डाले हैं, अभी मैं आपके सामने डालूंगा। और ये रहा मेरे पास Photoscape, ये मैंने डाउनलोड किया और इंस्टॉल किया हुआ है। तो हम इस फ़ोटो को डायरेक्ट इसमें ड्रैग करेंगे और इसके साथ ओपन करेंगे। देखिए यहाँ पर आपको फ़ोटो मिल गया मेरा। देखिए तो अब यहाँ पर हम इसमें देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं, फ़िल्टर है, देखिए जो आप फ़िल्टर डालते हैं वो है, फिल्म इफ़ेक्ट है। देखिए आप फिल्म इफ़ेक्ट पे जाकर इसमें पहले से फिल्म इफ़ेक्ट कितने सारे दिए हुए हैं, चेंज कर सकते हैं आप। देखिए ये अलग-अलग फिल्म इफ़ेक्ट आपने देखा होगा, जो लोग फ़िल्टर डालते हैं वहाँ से आप यहाँ फ़िल्टर डाल सकते हैं। चलिए ये तो रही नॉर्मल सी बात। आप बैकलाइट इंप्रूव कर सकते हैं। देखिए अगर दिन ज़्यादा ब्राइट नहीं है तो आप इसे ब्राइट कर सकते हैं। ब्राइट एंड कलर, ये देखिए, ये मेन इसका एडजस्टमेंट का जो पैनल है वो ये है, जहाँ कलर करेक्शन, सैचुरेशन, ह्यू सारे ऑप्शन है। अब देखिए आप इसकी डीपनेस बढ़ा देंगे, डीपन कर देंगे तो देखिए ये डीप हो गया। ब्राइट करके आप इसको you know आप इस ऑप्शन से प्ले खेल सकते हैं और देख सकते हैं कि क्या ज़्यादा सूट करता है आपकी फ़ोटो को। ये टोटली डिपेंड करता है कि कैसी लाइटिंग आपके फ़ोटोज़ में है और किस तरह के इन्वायरमेंट में आपने फ़ोटो खींचे हैं, तो ये टोटली डिपेंड करता है। तो आप इन ऑप्शंस को यूज़ कर सकते हैं, you know देख सकते हैं एडजस्ट करके जहां आपको ठीक लगे वैसे आप उस इमेज को अच्छा बना सकते हैं। देखिए यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट है, मैंने अब इस इमेज का अगर कॉन्ट्रास्ट बढ़ाया तो देखिए काफ़ी डार्क हो गया ये, और ह्यू बढ़ाने पर देखिए कलर चेंज हो जाएंगे। तो जो स्किन पे आपने देखा होगा जो रेडनेस ज़्यादा होती है जिनकी स्किन पे, आप उसको रेडनेस जो हटाना चाहते हैं आप स्किन पे, तो आप ह्यू का इस्तेमाल कर सकते हैं। जी ह्यू को करेंगे तो आपकी स्किन में थोड़ी येलोनेस आ जाएगी। अगर रेड स्किन ज़्यादा आ रही है तो उसको अगर येलो करना है तो आप थोड़ा सा ह्यू बढ़ा दीजिए। जैसे मान लीजिए आप ह्यू दो कर दीजिए तो स्किन काफ़ी येलोइश हो जाएगी और रेडनेस उसकी काफ़ी चली जाएगी। ब्राइट करके आप पूरा इन्वायरमेंट का जो पीछे बैकग्राउंड है पूरा ब्राइट कर सकते हैं, या सिर्फ जो सब्जेक्ट है सर उसको सिर्फ उसको आप ब्राइट कर सकते हैं, you know. तो इसमें आप पूरे एडजस्टमेंट कर सकते हैं। आप एनिमेट करने का भी है इसमें, जैसे कि जब आप स्टार्ट में खोलेंगे तो एनिमेशन का उसमें ऑप्शन आ जाता है। मैंने अभी एडिट वाला ऑप्शन डायरेक्ट ही आपको स्वाइप करके दिखाया। चलिए मैं सॉफ्टवेयर को बिना किसी फ़ोटो को ओपन किए ओपन करके दिखाता हूँ आपको। देखिए ये ओपन हो गया। तो इसमें कितने सारे ऑप्शन हैं, इसमें एडिट कर सकते हैं, बैच एडिट कर सकते हैं, पेज बना सकते हैं कंबाइन करके, you know collage type का जो पेज है वो बना सकते हैं, कंबाइन कर सकते हैं बहुत सारे फ़ोटोज़ को, एनिमेट कर सकते हैं, यहीं से प्रिंट कर सकते हैं, फ़ोटोज़ को अलग-अलग पार्ट में स्प्लिट कर सकते हैं और अपनी स्क्रीन को कैप्चर कर सकते हैं। मतलब जो आपके कंप्यूटर पे इस वक्त स्क्रीन है उसको आप कैप्चर कर सकते हैं, कलर पिक कर सकते हैं कहीं भी किसी भी इमेज से और उसको इफ़ेक्ट्स में यूज़ कर सकते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें है, वीव है, फ़ोटो व्यूअर भी है। तो मेनली इसमें हम दो ही चीज़ इस्तेमाल करते हैं, एडिटर एंड एनिमेशन वाला। एडिटर और एनिमेटेड जीआईएफ, ये दो चीज़ें हम मोस्टली यूज़ करते हैं। मेन तो इसमें एडिटर ही है, तो इससे आप एडिट कर सकते हैं। देखिए जैसे ये सीन है, इसको हम एडिट करना चाहते हैं और इसको अच्छा बनाना चाहते हैं और तो हम इसकी थोड़ी सी ब्राइटनेस इसको और बढ़ा देंगे। देखिए और ब्राइटनेस बढ़ गई इसकी, और थोड़ा सा डीप कर देंगे। देखिए तो ये प्योरली ये आपकी एक्सपीरियंस पे you know depend करता है कि और आपके एक्सपेक्टेशन क्या है। देखिए यहाँ पर और भी इफेक्ट है, सेपिया। ये बहुत ही सिंपल सॉफ्टवेयर है, इसलिए मैं आपको बहुत ही कॉमन सी चीज़ें दिखा रहा हूँ क्योंकि बहुत ही सिंपल सॉफ्टवेयर है। जो लोग फ़ोटोशॉप नहीं चलाना चाहते या उनके पास नहीं है या कोई भी और कारण हो तो उनके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है। हालांकि उसमें इतने ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, एकदम प्रोफेशनली आप एडिट नहीं कर सकते हो, लेकिन अपने फ़ोटो को आप बहुत अच्छे से इसमें करेक्ट कर सकते हो, कलर्स को एडजस्ट कर सकते हो, शेडोज़ वगैरह काफ़ी ठीक कर सकते हो, फ्लिप कर सकते हो, you know crop कर सकते हो, इसमें क्रॉप का ऑप्शन भी है, ये रहा।
तो इसको इस्तेमाल करिए करिए सॉफ्टवेयर को और देखिए क्या ये आपकी हेल्प कर सकता है। अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लोगों तक ये वीडियो शेयर कीजिए, उनको भी पता चले सॉफ्टवेयर के बारे में। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.